Welcome to Genius Mentors. Hello बच्चों, कैसे हैं आप सभी? हमारी क्लास टेंथ की है बुक जिसका नाम है democratic politics part two. Part one हमने नाइन्थ में पढ़ी। इसके पहले चैप्टर को हम पढ़ रहे हैं power sharing, जहां पर सत्ता की साझेदारी जिसको हम हिंदी में कहते हैं। और इस चैप्टर का आज हम लेक्चर नंबर थ्री करने वाले हैं। दो लेक्चर्स ऑलरेडी हमने लिए, बहुत सारी बातें हमने पढ़ी, बहुत सारी बातें हमने सीखी। इन वीडियोस को ध्यान से देखना बड़ा ज़रूरी है और उसके हिसाब से अपने नोट्स बनाना बड़ा ज़रूरी है। हालांकि हम तो जो हम यहाँ पढ़ा रहे हैं वो नोट्स आपको देंगे, लेकिन इसके साथ साथ आपको अपने हाथ से लिखे हुए नोट भी बहुत ज़रूरी होते हैं, क्योंकि हम दूसरों का लिखा हुआ पढ़ने की बजाय अपने हाथ से लिखा हुआ चीज़ें वो ज़्यादा जल्दी से पढ़ पाते हैं, क्योंकि हमें पता होता है कि कहाँ पे क्या लिखा है। एक आइडिया हमें हो जाता है कि हमने कहाँ पर क्या लिखा होगा, तो हम उस चीज़ को ज़्यादा जल्दी से पढ़ सकते हैं और एडॉप्ट कर सकते हैं। तो आपको लिखना ज़रूरी है। और इस चैप्टर को यहाँ शुरू करने के लिए आज के लेक्चर को आपको ये बुक ओपन करनी है, कॉपी पेन पेंसिल लेके बैठना है, जहाँ ज़रूरत हो वहाँ चीज़ों को लिख लेना है, चाहे बुक में चाहे कॉपी में कहीं पर भी लिख ले, लेकिन लिख के ज़रूर रखें। हमारा चैप्टर power sharing के बारे में अभी तक इसमें जो हमने पढ़ा उनमें ज़्यादातर आपके एक एक नंबर के क्वेश्चन बन सकते हैं। बड़े नंबर के क्वेश्चन जो बड़े क्वेश्चंस होते हैं, लॉन्ग आंसर टाइप होते हैं, वो एक बन सकता है। जहां पर बेल्जियम की अगर हम बात करें, बेल्जियम का वैसे तो शुरुआत हमने की दो अलग अलग सिस्टम को समझने की, श्रीलंका का और बेल्जियम का, कैसे वहां पे डाइवर्स कम्युनिटीज, अलग अलग तरह की कम्युनिटीज, अलग अलग तरह के समुदाय एक साथ रहते हैं, ये हमने देखा। और फिर उन समुदायों को कैसे संभाला गया बाद में सरकार के द्वारा, वो हमने देखा। कैसे मेजोरिटेरियनिज्म श्रीलंका में आया। अब ये मेजोरिटेरियनिज्म क्या होता है, ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। जहां पर मेजोरिटी वाले लोग अपनी सत्ता और अपने विचार से पूरे देश को संभालने की कोशिश करते हैं और बाकी लोगों को नजरअंदाज करते हैं, माइनॉरिटीज को नजरअंदाज किया जाता है। तो इस तरह की सत्ता कुछ वहां पर आई, जिस वजह से वहां पर दोनों समूहों में, एक तरफ सिन्हाला और एक तरफ तमिल, दोनों समूहों में टकराव की स्थिति पैदा हुई और गृह युद्ध वहां पर छिड़ गया। हमने देखा, समझा। और उसी के जस्ट उल्टा बेल्जियम में एक अलग तरह की व्यवस्था, एकोमोडेशन, यानी कि जगह देने की, यानी दोनों ने, वहां पर भी दो समुदाय थे, एक डच बोलने वाले, एक तम, एक फ्रेंच बोलने वाले, दोनों ने आपस में एक दूसरे की बातें समझी और बोले कि हम साथ मिलकर चलाएंगे जो चलाएंगे।
तो दोनों ने साथ रहने के लिए एग्रीमेंट किया, तो वहां की व्यवस्था भी अलग हुई। और बेल्जियम की व्यवस्था हमें समझनी चाहिए एग्जाम के लिए भी। वैसे भी वहां पर तीन तरह की सरकारें बनी। सेंट्रल गवर्नमेंट जहां पर डच और दोनों, डच और फ्रेंच दोनों बराबर हिस्सेदारी में रहेंगे। उसके बाद दोनों राज्यों की, दोनों प्रोविंसेस की अलग अलग सरकारें, डच वालों की अलग और फ्रेंच वालों की अलग, और दोनों को अलग अलग पावर दे दी। और फिर उसके बाद एक और तरह की सरकार वहां पर बनी जिसे हमने बोला कम्युनिटी गवर्नमेंट, सामुदायिक सरकार। और ये कम्युनिटी गवर्नमेंट क्या थी, जिसमें सिर्फ एक लैंग्वेज वाले लोग उस सरकार को चुनेंगे। डच वाले सिर्फ डच बोलने वाले एक सरकार चुनेंगे, सिर्फ फ्रेंच वाले अलग सरकार चुनेंगे और जर्मन वाले अलग चुनेंगे। मतलब कम्युनिटी के हिसाब से वो वहां के लैंग्वेज, कल्चर, एजुकेशन का ख्याल रखेगी। इस तरीके से उन्होंने हर एक चीजें बांट दी कि ये सरकार ये काम करेगी, ये सरकार ये काम करेगी। इतनी अच्छी उन्होंने एक ऐसी व्यवस्था बनाई कि आज तक वहां पर शांति कायम है। ये हमने देखा और ये दोनों बड़े इंपॉर्टेंट थे। और इनसे हमें समझ में आया कि पावर शेयर करने से यूनिटी बढ़ती है, और पावर को शेयर करने से अगर मना कर दिया जाए तो उससे यूनिटी, एकता कमजोर होती है देश में। ये चीज हमने समझी और इस चीज को बड़े अच्छे से समझा। आज हम उसी बात को थोड़ा सा और अच्छे से समझेंगे। Why power sharing is desirable. ये power sharing, power sharing क्या होती है समझ गए होंगे आप, बार बार इस चीज को ना समझाते हुए आगे चलते हैं। power sharing हमारे लिए क्यों डिजायरेबल है, क्यों वांछित है, क्यों सब इच्छा करते हैं power sharing की, power sharing एक अच्छा ऑप्शन क्यों है, power sharing की जरूरत क्यों है। ठीक है, इसी के मतलब है सारे जो मैंने बताया, समझ गए। उससे पहले हम आगे बढ़े, इसकी बात भी सुन लेते हैं, बेचारा बड़ा परेशान है। पहले तो ये बोल रहा था, इसने एक, एक, एक बच्चे की बात सुनी जहां पर जिसने बोला था कि पावर शेयरिंग का मतलब होता है डिवाइडिंग पावर, डिवाइडिंग पावर का मतलब होता है वीक कंट्री, कंट्री कमजोर हो जाएगा पावर बट गई तो। यहां पे ये कुछ और सोच रहा है। तो you so you are saying कि आप ये कहना चाह रहे हो that sharing of power make us more powerful, कि शेयरिंग ऑफ पावर से हम और ज्यादा पावरफुल बनते हैं। बिल्कुल अभी तक हमने यही पढ़ा। Sound odd, let me think, ये थोड़ा अजीब सा लग रहा है लेकिन मुझे सोचने दो। ये कंफ्यूज हो गया कि शेयर को डिवाइड करने से, मतलब पावर को शेयर करने से कैसे पावरफुल हो सकते हैं। हमने देखा पावर शेयर करने से कैसे यूनिटी लोगों में आती है, वो हमने समझने की कोशिश की। अभी हम उसी को आगे बढ़ते हैं। दस, two different sets of reasons can be given in favour of power sharing. इस power sharing के लिए, power sharing के पक्ष में हम दो अलग अलग तरह के रीजन दे सकते हैं। power sharing क्यों अच्छी है, power sharing क्यों अपनानी चाहिए, इसके लिए हम दो तरह के अलग अलग रीजन दे सकते हैं। पहला रीजन, फर्स्टली Power sharing is good, power sharing अच्छी है बिकॉज, क्योंकि इट हेल्प्स, क्योंकि ये मदद करती है किस चीज में, to reduce the possibility of conflict between social groups. ये तो हम पढ़ चुके हैं कि पावर शेयरिंग इसलिए अच्छी होती है क्योंकि ये मदद करती है अलग-अलग सोशल ग्रुप्स के बीच में टकराव की किसी भी संभावना को कम करने के लिए, ताकि दो अलग-अलग हिस्सों में टकराव ना हो, कॉन्फ्लिक्ट ना हो, तनाव ना हो, ताकि वो मिलजुल के रहे। ये किससे हो रहा है? ये हमारा इसी से पॉसिबल हो पा रहा है, पावर शेयरिंग से। जैसे श्रीलंका में हमने देखा, उन्होंने पावर शेयर करने से मना किया तो वहां टकराव हुआ, वहां गृह युद्ध हुआ। लेकिन बेल्जियम में जब लोग साथ आए, साथ मिलकर काम करने लगे तो यूनिटी आई, एकता आई, और उस एकता की वजह से जो कॉन्फ्लिक्ट है, जो टकराव है, वो कम हो गया, उसकी संभावना कम हो गई। तो पावर शेयरिंग इसलिए भी अच्छी है कि टकराव की संभावना कम हो जाती है। Social conflict, since social conflict often leads to violence and political instability, क्योंकि हमें पता है कि सोशल कॉन्फ्लिक्ट की वजह से होगा क्या। अगर समाज में टकराव आ जाए तो क्या होगा उससे? समाज में टकराव की वजह से हिंसा हो सकती है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी हो सकती है, राजनीतिक अस्थिरता हो सकती है। पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी का मतलब हमारे देश पे या किसी भी देश पे शासन करने के लिए एक पॉलिटी होती है, एक राज व्यवस्था होती है, और उस राज व्यवस्था का अस्थिर होना मतलब कि पता नहीं कब गिर जाए सरकार, ये वाली हालात होना, इंस्टेबिलिटी। सरकार अभी है, पता नहीं वो कब कब गिर जाए, कब दूसरी सरकार आ जाए, कब तीसरी आ जाए। ऐसे में लोगों का भरोसा टूटता है अपने देश पे से। जब उनके ऊपर शासन करने वाले उनको लगता है तो बड़े कमजोर है, कभी भी हट जाते हैं, तो लोगों का भरोसा टूटता है, लोगों में अंदर ही अंदर डर होने लगता है, और इस डर की वजह से और ज्यादा युद्ध छिड़ने की संभावना रहती है, गृह युद्ध होने की संभावना रहती है। समझ गए? तो जब भी ये सोशल कॉन्फ्लिक्ट होगा, जब भी ये सामाजिक टकराव होगा, इसकी वजह से हिंसा और पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी का खतरा बना रहेगा। अक्सर इसका परिणाम यही होता है, समाज में होने वाले टकरावों से हिंसा और पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होती है, राजनीतिक अस्थिरता आती है। और power sharing is a good way, और पावर शेयरिंग एक अच्छा रास्ता है to ensure the stability of political order. राजनीतिक व्यवस्था में स्टेबिलिटी लाने के लिए, स्थिरता लाने के लिए पावर शेयरिंग एक अच्छा रास्ता निकल आता है। सोशल कॉन्फ्लिक्ट से तो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी आई, हिंसा हुई, इनसे बचने के लिए पावर शेयरिंग एक अच्छा रास्ता है।
समझ में आ गई चीजें? Imposing the will of majority community, जो मेजॉरिटी कम्युनिटी है उसकी इच्छाओं को थोपा जाना, उसकी जो विल है, उसकी जो इच्छाएं हैं, वो अगर थोप दें ओवर अदर्स, दूसरों पे, तो क्या होगा? May look like an attractive option in short run. कि शॉर्ट रन में कम समय के लिए तो ये अच्छा दिख सकता है, एक टाइम के लिए तो दिख सकता है कि पूरे समाज पे एक का ही राज होगा तो एक समाज में एकता बनेगी, उससे समाज अच्छा, मतलब सोचने को सोचा जा सकता है एक बार में कि मेजोरि-, मेजोरिटेरियन या फिर अगर हम कहें मेजोरिटी कम्युनिटी जो है, जो भी कम्युनिटी जो मेजोरिटी में है, उसकी इच्छाओं को दूसरों पे थोपा जाना थोड़े समय के लिए अच्छा लग सकता है, लेकिन, लेकिन in the long run it undermines the unity of the nation. लेकिन लंबे समय में ये पूरे देश की यूनिटी यानी एकता को कमजोर करती है। लंबे समय में पूरे देश की एकता को कमजोर करते हैं इससे। समझ गए? चीजें समझ में आई कितना जरूरी है? अब यहीं पे आगे पढ़ें तो टिरैनी, टिरैनी क्या होती है? टिरैनी निरंकुशता, अत्याचार, अत्याचार भी होता है टिरैनी का मतलब, ठीक है। तो अत्याचार भी लिख सकते हैं, लिखना चाहे तो अत्याचार। Tyranny of the majority is not just oppressive for the minority, कि जो मेजॉरिटी का जो अत्याचार है, क्योंकि जहाँ मेजॉरिटी कम्युनिटी सब अपनी इच्छाएँ दूसरों पे थोपेगी, यानी दूसरों पे अत्याचार कर रही है, तो ये जो मेजॉरिटी का जो अत्याचार है वो ना सिर्फ माइनॉरिटी के लिए ही दमनकारी होता है, बल्कि it often brings ruin to the majority as well. Ruin होता है बर्बाद, बर्बादी, रुइन होता है बर्बादी या बर्बाद होना। इस टिरैनी की वजह से मेजॉरिटी कम्युनिटी जब अपनी इच्छाएँ दूसरों पे थोपने लग जाए तो उनके अत्याचार दूसरों पे बढ़ जाते हैं। ये तो है कि मेजॉरिटी जब अपनी इच्छाएँ दूसरों पे थोप रही है, यानी कि अत्याचार कर रही है दूसरों पे, तो दूसरों पे अत्याचार तो बढ़ ही रहे हैं मेजॉरिटी की इस टिरैनी की वजह से। उसके साथ-साथ लंबे समय में अगर हम देखें तो कहीं ना कहीं ये अक्सर मेजॉरिटी को भी बर्बाद करती है, जैसा हमने श्रीलंका में देखा। श्रीलंका में सिन्हाला लोगों ने सोचा कि अब तो हमारा शासन होगा और हम अच्छे से देश को चलाएँगे, लेकिन तमिल को उन्होंने नजरअंदाज किया, गृह युद्ध छिड़ा और गृह युद्ध में सिन्हाला का भी नुकसान हुआ, उनके लोग भी मारे गए।
समझ गए? तो मेजॉरिटी को भी बर्बाद करती है ये मेजॉरिटी मेजॉरिटी वाली जो भावना होती है। समझ गए? सिर्फ माइनॉरिटी का ही नुकसान नहीं होता, दोनों का नुकसान होता है इसमें। देयर इज ए सेकेंड, ये तो हो गया पहला ऑप्शन। हमने बोला कि दो रीजन बताएंगे हम power sharing क्यों जरूरी है। Power sharing का एक रीजन तो देखा, क्योंकि एक अच्छा रास्ता है स्टेबिलिटी लाने के लिए, शांति लाने के लिए, लोगों को साथ लाने के लिए, यूनिटी लाने के लिए अच्छा रास्ता है। अगर नहीं तो हमने देख लिया कि अगर power sharing ना की जाए, मेजॉरिटी कम्युनिटी की चलने दी जाए, तो छोटे थोड़े टाइम के लिए अच्छा दिख सकता है, लेकिन लंबे टाइम में यह बड़ा खराब रास्ता है। ये देश की एकता पे खतरा है और कहीं ना कहीं दोनों के लिए, मेजॉरिटी और माइनॉरिटी दोनों के लिए खतरा है। एक रीजन तो ये देखा। दूसरा रीजन, हमने दो रीजन की बात कही थी। There is a second deeper reason, और ये थोड़ा गहरा कारण है, इसको थोड़ा गहराई से सोचना पड़ेगा। क्या? Why power sharing is good for democracies, कि power sharing लोकतंत्र के लिए क्यों अच्छी है, ये थोड़ा गहरा सवाल हो जाता है और गहराई से इसको सोचना पड़ेगा। Power sharing is the very spirit of democracy. Power sharing democracy की एक आत्मा है, लोकतंत्र की आत्मा है। बिना power sharing के लोकतंत्र नहीं चल सकता। क्यों नहीं चल सकता? रीजन हमें समझ में आएगा अब थोड़ी देर में। एट डेमोक्रेटिक रोल, एक लोकतांत्रिक शासन क्या होता है? लोकतांत्रिक शासन, इसको पढ़ने से पहले मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, हमने नाइन्थ क्लास में पढ़ा, अगर आपको याद हो तो। होता क्या है डेमोक्रेटिक रूल? लोकतांत्रिक शासन जहां पर सभी लोगों का बराबर रूप से शासन चले। डेमोक्रेसी वो होती है जहां पर सभी लोगों को इक्वल माना जाए। समझ में आई? डेमोक्रेसी का मतलब है सब लोग इक्वल हैं, सब लोग अपने ऊपर शासन कर सकते हैं, सेल्फ गवर्नमेंट, स्वशासन। ठीक है, डेमोक्रेसी का सीधा सा उत्तर होता है। डेमोक्रेसी नहीं समझ में आए तो डेमोक्रेसी को इस हिसाब से सोचना चाहिए कि डेमोक्रेसी में सब लोग इक्वल हैं, सब लोग बराबर हैं। समझ में आ गया? तो डेमोक्रेसी के रूल में क्या इंक्लूड होना चाहिए? एक democratic rule involves sharing power with those affected by its exercise. Democratic rule में शामिल होता है पावर को शेयर करना उन लोगों के साथ जो इस शासन से प्रभावित होते हैं, इस शासन के उपयोग करते हैं, बेसिकली उससे प्रभावित होते हैं। उसके साथ साथ and who have to live with its effect, और जिस जिनको इसके प्रभाव में रहना पड़ता है। अब इस बात का मतलब क्या है कि डेमोक्रेटिक रूल उसमें वो लोग शामिल होते हैं जो इस शासन से प्रभावित होते हैं और जिनको उन प्रभावों के साथ रहना पड़ता है। मतलब क्या है इसका? डेमोक्रेटिक रूल किस पे होता है शासन? लोगों पे ही तो होता है। कौन से लोग? जो इक्वल हैं।
एक डेमोक्रेटिक रूल में कोई भी निर्णय सभी लोगों के लिए लिया जाता है, तो सब लोग प्रभावित हैं। अब उसमें कोई भी कम्युनिटी हो, हम किसी को नहीं छोड़ सकते। यानी कि डेमोक्रेटिक रूल में हमें सभी कम्युनिटीज को, सभी एथनिक ग्रुप्स को साथ लेके चलना पड़ेगा, क्योंकि सभी प्रभावित होते हैं। समझ गए? समझ गए? तो यानी कि सबको साथ लेने, लेके चलने वाली बात होती है। People have a right to be consulted. लोगों के पास ये अधिकार होता है कि उनके साथ विचार विमर्श किया जाए, उनसे भी परामर्श लिया जाए, उनसे भी पूछा जाए how they are to be governed, कि उनके ऊपर शासन कैसे करना है। डेमोक्रेसी का मतलब क्या है? लोगों का खुद पे शासन। तो लोग ही बताएंगे ना कि उनके ऊपर शासन कैसा होना चाहिए। तो यहां पर पीपल हैव राइट, लोगों के पास ये अधिकार होता है कि उनसे पूछा जाए कि उनके ऊपर शासन कैसे करना है। समझ में आ गई चीजें, क्लियर हुई? ए लेजिटिमेट गवर्नमेंट, एक वैध सरकार किसे कहेंगे कि हाँ ये कानून के हिसाब से बिल्कुल सही सरकार है। लेजिटिमेट वैध सरकार किसे कहेंगे? Is one where citizens through participation acquire a state in the stake in the system. एक वैध सरकार वो होती है जिसमें लोग उसमें हिस्सेदारी के द्वारा उस सिस्टम से जुड़ते हैं, उस व्यवस्था से जुड़ जाते हैं, यानी उस शासन से खुद जुड़ जाते हैं, उस शासन में हिस्सेदारी करके खुद भी उसमें जुड़े हुए होते हैं। वो एक असली गवर्नमेंट होती है, वो एक वैध सरकार होती है जिसमें लोगों से पूछा जाए, लोग भी खुद उस शासन से जुड़े हों। श्रीलंका की तरह नहीं कि उन्होंने तमिल को बिल्कुल ही अलग कर दिया, तमिल लोगों को बिल्कुल अलग कर दिया अपने शासन से, वो लेजिटिमेट हो ही नहीं सकती। लेजिटिमेट शासन वो है क्योंकि जिन लोगों पे शासन कर रहे हो वो लोग अगर तुमसे जुड़े नहीं है तो उसको शासन नहीं कहेंगे। तो सभी लोगों का उस शासन से जुड़ा होना एक वैध शासन कहलाता है। अब एक चीज समझना, ये वाला हिस्सा, ये वाला रीजन और ऊपर वाले रीजन में थोड़ा सा अंतर है। क्या अंतर है वो हम समझेंगे यहां से। Let us call the first set of reason prudential. कि जो पहला रीजन हमने दिया, पहले जो भी रीजन हमने दिए वो थे प्रूडेंशियल। अब ये प्रूडेंशियल क्या होते हैं? प्रूडेंशियल यहां पता लगेगा क्या होता है। प्रूडेंशियल होते हैं विवेकपूर्ण, जिसे हम कहते हैं हिंदी में बुद्धिमत्ता पूर्वक, बुद्धिमत्तापूर्ण, दिमाग का यूज करके, वो होता है प्रूडेंशियल। समझ गए? तो prudential is based on prudence. Prudence पे आधार होता है। प्रूडेंस होती है बुद्धि, विवेक, हमारा दिमाग, ज्ञान, ये होता है प्रूडेंस। ठीक है, लिख लेना कहीं पे, प्रूडेंस का नहीं पता हो तो। प्रूडेंशियल है बुद्धिमत्तापूर्ण, विवेक, विवेकशील, विवेकपूर्ण।
समझ गए? तो प्रूडेंस क्या हो गया? बुद्धि, वो बुद्धि, दिमाग, ज्ञान, ये प्रूडेंस होता है। तो प्रूडेंशियल वो होता है जो इस प्रूडेंस पे, हमारे ज्ञान पे आधारित हो, हमारे दिमाग पर आधारित हो, और on careful calculation of gains and losses, या फिर इस गणना पे आधारित हो कि इसमें मेरा क्या नुकसान है, क्या फायदा है। नुकसान और फायदा देख के किया जाने वाला कोई भी निर्णय प्रूडेंशियल होता है, क्योंकि वो दिमाग लगाया हमने कि हाँ ये इसमें फायदा होगा कि नुकसान होगा, क्या होगा, वो दिमाग जहां पर लग रहा है तो वो हो गया prudential. Prudential decision are usually contrasted with decision based purely on moral consideration. जो नैतिक आधार पर जो हम निर्णय लेते हैं, प्रूडेंशियल डिसीजन उनके एकदम उल्टे होते हैं कई बार। अब ये नैतिक क्या होते हैं यही पढ़ लेते हैं। पहला सेट जो हमने पढ़ा रीजंस का वो प्रूडेंशियल हो गया, क्योंकि वहां पे हमने फायदा और नुकसान देखा। हमने देखा, समझना इस बात को, ये बड़ी अच्छी है क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत बार आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस बुक का, ये कई बार पूछा गया एग्जाम्स में। प्रूडेंशियल मतलब है दिमाग का यूज करना, फायदा और नुकसान देखना। हमने पहले रीजन में क्या देखा था कि साथ रहने में फायदा है, अलग अलग होने में हम दोनों का नुकसान है, पढ़ा था, यही पढ़ा था ना, तो वो हो गया प्रूडेंशियल। वहां हमने नफा और नुकसान देखा, वहां हमने फायदा नुकसान देखा, गिन देखा वहां पर कि जहां जहां कॉन्फ्लिक्ट होगा, टकराव होगा, वहां नुकसान होने की संभावनाएं ज्यादा हो जाएंगी, लेकिन अगर हम उस टकराव को ना होने दें तो फायदा ही फायदा। पढ़ा इस बात को, उस हिसाब से जो हमने रीजन दिए वो प्रूडेंशियल हो गए। दूसरे जो रीजन थे, and the second was moral, moral पे आधारित थे, नैतिकता पर थे वे, यानी नैतिक रूप से क्या होना चाहिए, नैतिक रूप से क्या होना चाहिए। हमने पढ़ा कि डेमोक्रेसी का मतलब होता है लोगों का शासन, तो नैतिकता यह कहती है कि लोगों को उस शासन से जुड़ने दो। इसीलिए जो दूसरे रीजन थे वो मॉरल थे, क्योंकि दूसरे रीजन में हमने क्या कहा था कि जब शासन हो तो उसमें लोगों को साथ लेके चलो, लोगों को मिला के चलो, इसीलिए पावर को शेयर करना जरूरी है उन लोगों के साथ, क्योंकि ये उन्हीं का शासन है। यह है नैतिक। यहां फायदा नुकसान नहीं देखा हमने कि फायदा हो रहा है कि नुकसान हो रहा है, यहां पर सिर्फ हमने देखा कि क्या होना चाहिए, वो हो गया नैतिक। इन दोनों को बड़े अच्छे से समझना। एक रीजन है प्रूडेंशियल और एक है रीजन। तो जब भी आपसे पूछा जाए कि पावर शेयरिंग क्यों होनी चाहिए, तो आप उसके दो रीजन बताएंगे। पहला रीजन होगा प्रूडेंशियल, कि प्रूडेंशियल रीजन तो इसका यह है कि इससे हमारा फायदा होता है। दूसरा बताएंगे मॉरल। मॉरल रीजन क्या है कि ये लोगों का शासन है, इसीलिए लोगों को इस शासन से जुड़ना चाहिए, तो उनके साथ पावर शेयर की जानी चाहिए। समझ गए, दो रीजन है। तो While prudential reason stress that power sharing will bring better outcomes, कि जबकि जो प्रूडेंशियल रीजंस हैं, जो फायदा और नुकसान देख के दिया गया, लिया गया जो डिसीजन है, निर्णय है, ये कारण इस बात पे जोर देते हैं, स्ट्रेस देते हैं कि जो power sharing है वो अच्छे नतीजे लेकर आएगी, यानी परिणाम अच्छे होंगे, फायदा होगा। प्रूडेंशियल रीजन इस, इस बेस पे आधारित है, उसका ये कारण है। और मॉरल, मॉरल जो कारण है वो एम्फेसाइज, वो इस बात पे जोर देते हैं the very act of power sharing as valuable, कि power sharing का महत्व क्या है। मॉरल रीजन उस बात पे ध्यान देते हैं कि power sharing क्यों करनी जरूरी है, उसका महत्व क्या है, लोगों के लिए क्या महत्व है। मॉरल रीजन उस बात पे जोर देते हैं। और प्रूडेंशियल रीजन इस बात पे जोर देते हैं कि उसके नतीजे कैसे निकलेंगे। दोनों चीजें समझ में आ गई, दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। समझ में आ गया? चलो आगे चलते हैं। और यहां पर एनीते, जो कि बेसिकली डच मीडियम स्कूल में पढ़ती है, नदर्न रीजन ऑफ बेल्जियम में। बेल्जियम में हमने देखा था, जब हमने देखा था बेल्जियम में दो हिस्से थे, ऊपर डच और नीचे फ्रेंच, और यहां पे ब्रसेल्स, ऐसे ही पढ़ा था, उनकी राजधानी यही पढ़ा था। अब यहां पर डच जो है ऊपर वाले हिस्से में है, डच मीडियम स्कूल है, क्योंकि डच है वहां तो सारे, तो डच में ही वहां पढ़ाया जाता है, डच लैंग्वेज में। वहीं पे अनिते, अनिते पढ़ती है। Many French speaking students in her school want medium of instruction to be French. इस स्कूल में, यहां पे मान लो यहां कहीं पे स्कूल है, इस स्कूल में बहुत सारे फ्रेंच बोलने वाले बच्चे भी हैं और वो ये चाहते हैं कि यहां पर फ्रेंच भाषा में भी पढ़ाया जाए, फ्रेंच भाषा में भी पढ़ाया जाए। सेल्वी, अब दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, ये तो हो गया फ्रेंच का एग्जाम्पल, ठीक है। अब लेते हैं दूसरा example, Selvi. Selvi studies in a school in the northern region of Sri Lanka. हमने श्रीलंका हो गया, ठीक है, ठीक है, इस तरह से यहां पर इस रीजन में हमारे तमिल रहते हैं, ये जो है, ठीक है, बाकी ये हो गया सिन्हाला का रीजन। तो इस रीजन में हमारे श्रीलंका का मान लो इस तरह से मैप है, तो इस रीजन में हमारे कौन रहते हैं, सिन्हाला, वो तमिल रहते हैं, ये पढ़ा था हमने। अब ये जो सेल्वी है, ये भी मान लो यहां कहीं पे है स्कूल, यहां पर सेल्वी पढ़ती है, Selvi. All the students in her school are Tamil speaking. यहां पर क्योंकि ये तमिल एरिया है तो यहां पर सभी बच्चे तमिल बोलने वाले हैं, लेकिन फिर भी सिन्हाला ने क्या बोला कि यहां पर एजुकेशन पूरे श्रीलंका में सिन्हाला लैंग्वेज में ही चलेगी, तमिल वालों का हम कोई ख्याल नहीं रखेंगे। तो उन्होंने यहां पर भी, क्योंकि तमिल को उन्होंने सिन्हाला को ऑफिशियल लैंग्वेज बनाया हुआ है, तो यहां पर तमिल में ना पढ़ाकर वो सिन्हाला में पढ़ाते हैं। पढ़ने वाले बच्चे हैं तमिल मीडियम के, जो तमिल भाषा में पढ़ना चाहते हैं, लेकिन पढ़ाया जाता है इन्हें सिन्हाला भाषा में। क्या उन बच्चों को कुछ समझ में आएगा? क्या पता बाद में भी आ भी जाए, लेकिन शुरुआत में बड़ी दिक्कत होती है ना। And they want the medium of instruction to be Tamil, और यहाँ के बच्चे चाहते हैं कि हमें तमिल में ही पढ़ाया जाए। समझ में आ गई दोनों सिचुएशन? अब आप सवाल को समझें। If the parents of Anita and Selvi were to approach respective governments, अगर अनीते और सेल्वी के माता पिता वहां की सरकार को जाके उनसे कुछ पूछते हैं, उनसे रिक्वेस्ट करते हैं, to realise the desire of child who is more more likely to succeed. वहां पे बच्चों की इच्छा के आधार पर सरकार के पास गए और वहां पर बेल्जियम वाले ने वहां की सरकार को बोला कि यहाँ पे फ्रेंच बोलने वाले बच्चे भी तो फ्रेंच में भी पढ़ा दिया करो। सेल्वी के माता पिता गए तो बोले कि यहाँ पे तमिल बोलने वाले बच्चे हैं सारे, तो तमिल में पढ़ा दो। आपको क्या लगता है कि कौन सी सरकार उनकी बातें मान लेगी? श्रीलंका वाले तो मानेंगे नहीं, क्योंकि वो सिन्हाला ही चाहते हैं हर जगह पे वो। बेल्जियम वाले मान लेंगे क्योंकि वो साथ मिलकर रहना चाहते हैं। बेल्जियम वाले मान लेंगे इस बात। समझ में आ गया क्यों मान लेंगे? क्योंकि बेल्जियम एकोमोडेटिव है, बेल्जियम एकोमोडेटिव है और श्रीलंका क्या है? मेजोरिटेरियनिज्म। समझ में आई चीजें? अब आपको समझ में आ गई होंगी। अब चलो विक्रम बेताल की कहानी पढ़ते हैं, आपने बहुत पढ़ी होगी। खलील्स डायलेमा। डायलेमा क्या होता है? कंफ्यूजन वाली जो स्थिति होती है ना, जहां हम कंफ्यूज से रहते हैं, ठीक है, तो वो स्टेट को बोलते हैं हम डायलेमा। तो खलील्स डायलेमा, ठीक है, खलील भी कंफ्यूज है, तो उसकी क्या कंफ्यूजन है देख लेते हैं। विक्रम बेताल की कहानी सुनिए, ये वो विक्रम बेताल की कहानी है यहाँ पर, ठीक है। क्या होता है विक्रम बेताल में? बेताल एक भूत होता है, बार बार विक्रम की पीठ पे आके बैठ जाता है, उसे रास्ते में एक स्टोरी सुनाता है, आखिर में एक क्वेश्चन पूछता है, और अगर उसने गलत जवाब दिया या जवाब नहीं दिया तो बोलेगा यहीं रुक जाओगे, आगे नहीं बढ़ पाओगे, है ना, इस टाइप से। तो वही कहानी हम यहाँ पर एक बार पढ़ने की कोशिश करते हैं, समझते हैं। एज यूजुअल हमेशा की तरह Vikram was driving the motor bike. अब विक्रम बेताल थोड़े मॉडर्न हो गए हैं, तो विक्रम आजकल मोटरसाइकिल पे आता है, ठीक है। तो विक्रम अपनी मोटरसाइकिल चला रहा था under the vow of silence, बिल्कुल अंधेरे में, मतलब शांति शांति में, बोलो वहां पे कोई शोर नहीं था, रात के अंधेरे में रात की शांति हो रखी है, वहां मोटरसाइकिल लेके चला जा रहा है। Betal was the pillion rider, और बेताल क्या था, उसके पीछे मोटरसाइकिल पे बैठा है। आप पीठ पे नहीं बैठा ना, आजकल नहीं बैठा सकते लोग, इतनी देर नहीं चल सकते लोगों को उठा के, तो वो मोटरसाइकिल पे बैठा हुआ उसके साथ पीछे। और हमेशा की तरह as usual he started telling Vikram a story to keep him awake during driving.
विक्रम को गाड़ी चलाते हुए जगाए रहने के लिए वो बेताल एक कहानी को सुनाना शुरू करता है। This time the story went as follows, और इस बार जो स्टोरी थी वो इस तरह की थी। क्या थी कि in the city of Beirut, Beirut शहर में there lived a man called Khalil. वहां पर एक खलील नाम का एक आदमी रहता था। His parents came from different communities, और उसके जो पेरेंट्स, माता पिता अलग अलग समुदायों के थे। उनके जो फादर थे वो क्रिश्चियन थे, ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियन, रूढ़िवादी क्रिश्चियन, और उनकी जो मां थी वो सुन्नी मुस्लिम थी। पिता क्रिश्चियन, मां मुस्लिम थी। समझ में आई चीजें? This was not so uncommon in this modern cosmopolitan city. और ऐसे कॉस्मोपॉलिटन सिटी में, कॉस्मोपॉलिटन सिटी क्या होती है? कॉस्मोपॉलिटन बेसिकली हम कहते हैं कि पूरा विश्व अगर एक, एक हो जाए तो उसको हम कॉस्मोपॉलिटन कहेंगे। समझ में आ गई चीजें? यानी कि पूरा विश्व जिसमें समाया हुआ हो वो कॉस्मोपॉलिटन है। तो आज के इस आधुनिक कॉस्मोपॉलिटन सिटी में ये बड़ी आम बात है, ये कोई अजीब बात नहीं है कि माता अलग धर्म से है, अलग समुदाय से, पिता अलग समुदाय से, ये आम बात है ऐसी कॉस्मोपॉलिटन सिटी में। People from various communities that lived in Lebanon, Lebanon में जो अलग अलग समुदायों के अलग अलग समुदायों के लोग रहते थे, came to live in its capital Beirut, वो अपनी राजधानी बैरूत में रहने आ गए। लेबनान कंट्री बेसिकली अगर हम देखें, थोड़ा इसका अंदाजा ले लेते हैं ताकि आपको पता रहे। ये हमारा वर्ल्ड मैप है, मैप साथ में रखा करो, ये बहुत सारी चीजें जो हमेशा नहीं पता लगेंगी। यहां पर आपको ईरान दिखाई देगा, टर्की दिखाई देगा, इसके नीचे सीरिया दिखाई देगा, यहां पर आपको वो दिखाई देगा लेबनान और बैरूत। ये यहां पर मेडिटेरेनियन सी है जिसे हम भूमध्य सागर कहते हैं, इसके बगल में ये वाला, ठीक है, यहां पर है। ये छोटा सा डॉट जो मैंने लगाया इसी को बड़ा करके यहां पे मैप दिखा दिया, ठीक है, यही छोटा सा डॉट यहां पर बड़े मैप में दिखा दिया कि यहां सीरिया है, ये पूरा लेबनान है, ये वाला दिखाई दे रहा है ग्रीन ग्रीन सा, ये लेबनान है, और यहां पर इसकी राजधानी है बैरूत येरी। तो पूरे देश में अलग अलग समुदायों के लोग रहते हैं और वही लोग बैरूत में आके भी बसने लगे, बैरूत में भी फिर अलग अलग समुदाय के लोग आके रहने लगे। समझ में आ गई चीजें? चलो आगे चलते हैं। दे लिव टुगेदर, वो साथ रहते हैं, साथ रहे, इंटरमिंगल्ड, घुल मिल के रहने लग गए। Yet fought a bitter civil war among themselves, और फिर भी उनमें कभी कभार गृह युद्ध भी हुआ है, साथ भी रहे हैं, मिल के भी रहे हैं, गृह युद्ध वहां पर हुआ, वहां पर फिर भी गृह युद्ध, क्योंकि अलग अलग समुदायों के कभी ना कभी होने के चांसेस कई बार होते हैं, तो गृह युद्ध वहां हुआ। One of Khalil uncle was killed in that war, और खलील के एक अंकल की मौत उस गृह युद्ध में हो गई। समझ गए? At the end of this civil war, और इस गृह युद्ध के खत्म होने पे Lebanon leaders came together and agreed to some basic rules.
गृह युद्ध खत्म हुआ तो लेबनान के जितने नेता थे वो सब साथ आए और उन्होंने बोला कुछ बुनियादी नियमों पे हम सब सहमत हो जाते हैं। सारे लेबनान के नेता एक साथ आए, कुछ बुनियादी नियमों पे सहमत हुए for power sharing among different communities, अलग अलग समुदायों में power sharing करने के लिए। कॉन्फ्लिक्ट का कारण यही होता है कि power sharing नहीं की जाती। तो अब गृह युद्ध खत्म हुआ, वो सब एक साथ बैठे और कुछ बुनियादी नियमों पर सहमत हुए power sharing के लिए, अलग अलग समुदायों में अलग अलग लोगों को पावर देने लग गए। समझ गए? जैसे बेल्जियम हुआ, यहां पे भी एज पर these rules, और नियम, इन नियमों के अनुसार क्या हुआ, the country's president must belong to Maronite sect of Catholic Christians, कि जो लेबनान का जो राष्ट्रपति होगा वो क्रिश्चियन बनेगा। समझ गए? उसको क्रिश्चियन की पोस्ट दे दी, ठीक है। प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर मुस्लिम समुदाय से होगा और deputy prime minister orthodox Christian से होगा। इनमें भी अलग अलग होते हैं, समझ गए? क्रिश्चियन भी अलग अलग तरह के होते हैं, ऑर्थोडॉक्स होते हैं, मैरोनाइट होता है, ऐसे ही मुस्लिम में भी सिया होता है, सुन्नी होता है, अलग अलग होते हैं, समझ गए? तो प्रेसिडेंट रहेगी मैरोनाइट कैथोलिक, सॉरी कैथोलिक होता है, कैथोलिक क्रिश्चियन के लिए, और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर रहेगा ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियन के लिए। ऐसे ही प्राइम मिनिस्टर बना दिया सुन्नी मुस्लिम को, और ऐसे ही जो स्पीकर हैं, जो जैसे हमारे लोकसभा में होते हैं ना स्पीकर, ऐसे ही वहां पे जो संसद होगी उसके जो स्पीकर होंगे वो शिया मुस्लिम के लिए। अलग अलग सीटें फिक्स कर दी कि यहां पर इस समुदाय से आदमी आएगा, समझ गए? अंडर दिस पैक्ट और इस, इस समझौते में the Christians agreed not to seek French protection. Christians इस बात पे सहमत हुए कि जब भी कोई खतरा आएगा तो हम फ्रेंच लोगों के पास, फ्रांस के पास भागे भागे नहीं जाएंगे, उनसे सुरक्षा की मांग करने, हम आपस में ही बैठ के सुलझाएंगे, फ्रेंच प्रोटेक्शन नहीं लेंगे। क्रिश्चियंस इस बात के लिए एग्री हो गए, क्योंकि जब भी होता था लोग अलग अलग देशों से मदद मांगते थे, अलग अलग देश आके किसी देश में क्या करेंगे, सब अपना फायदा देखते हैं, है ना, तो उस देश को तोड़ने की कोशिश करेंगे। क्रिश्चियंस ने बोला हम नहीं जाएंगे फ्रेंच के पास मदद मांगने अगर कुछ होता है तो। और ऐसे ही मुस्लिम्स भी इस बात पे सहमत हो गए कि अगर कुछ भी होता है तो हम सीरिया के पास नहीं जाएंगे मदद मांगने। समझ में आ गई चीजें? When Christian and Muslim came to this agreement, और जब क्रिश्चियन और मुस्लिम दोनों इस बात पे सहमत हुए थे, ये समझौता उनके बीच में हुआ था, they were nearly equally equal in population, वो लगभग उनके जो जनसंख्या थी वो लगभग बराबर थी, जितने क्रिश्चियन थे उतने मुस्लिम्स थे। लेकिन आज की बात अगर हम देखें, both side have continue to respect this agreement. दोनों ही साइड, चाहे क्रिश्चियन हो चाहे मुस्लिम हो, आज भी इस समझौते का सम्मान करते हैं। Though now the Muslim are in clear majority, बल्कि आज जो मुस्लिम है वहां पर वो बहुमत में है, लेकिन फिर भी वो इस समझौते के हिसाब से वहां पर रहते हैं। समझ गए?
Khalil does not like this system one bit. Khalil को यह सिस्टम बिल्कुल पसंद नहीं आया, खलील को यह व्यवस्था बिल्कुल पसंद नहीं आई। उसने कहा he is a popular man with political ambitions. वो बहुत वहां पे प्रसिद्ध आदमी है और उसकी राजनीतिक महत्वाकांक्षाएं बहुत हैं, वो बहुत बड़ा पद पाना चाहता है, बोला राजनीति में बहुत आगे जाना चाहता हूं, उसकी इच्छा है, और वहां पे वो प्रसिद्ध आदमी भी है। लेकिन इस प्रेजेंट सिस्टम में जो उनकी व्यवस्था, जो अरेंजमेंट वहां हो रखा है, उस अरेंजमेंट में, उस व्यवस्था में टॉप पोजीशन उसकी पहुंच से बाहर है, is out of his reach. क्यों बाहर है? क्योंकि टॉप पोजीशन है प्रेसिडेंट की, और प्रेसिडेंट किसको बनाया जाएगा? कैथोलिक क्रिश्चियन को। खलील मुस्लिम है, उसे बना नहीं सकते, तो इसीलिए वो उसकी पहुंच से बाहर है। He does not practice either his father's और मदर्स रिलीजन। ना तो वो अपने पापा का धर्म मानता, ना मम्मी का धर्म मानता, किसी का धर्म नहीं मानता। Does not wish to be known by either, और ना ही उनमें से किसी धर्म के द्वारा वो चाहता है कि उसे जाना जाए, वो बिना धर्म के रहना चाहता है, किसी मतलब अपना अलग से, तो उसे क्या बनाएंगे, है ना। तो वहां तो लेकिन जो कैथोलिक होगा उसे ही राष्ट्रपति बनाएंगे, तो वो तो बोला बोल नहीं रहा कि मुझे कैथोलिक क्रिश्चियन या किसी और नाम से जाना जाए, वो चाहता है इस बात को। ही कैन नॉट अंडरस्टैंड, वो ये नहीं समझ पा रहा है कि why Lebanon can not be like any other normal democracy. वो इस बात को नहीं समझ पा रहा है कि लेबनान बाकी सभी लोकतंत्रों की तरह एक नॉर्मल आम क्यों नहीं हो सकता, एक नॉर्मल डेमोक्रेसी, आम लोकतंत्र क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि आम लोकतंत्र में तो लोग चुनेंगे ना, जिसको चुनना है, वहां पे हम सीट रिजर्व नहीं करते। तो ये सोच रहा है कि लेबनान को भी ऐसा ही होना चाहिए ताकि वो प्रसिद्ध है, लोग उसको वोट डालें, वो प्रेसिडेंट बन जाए, तो वो तो ऐसी व्यवस्था चाहता है। लेकिन उसे समझ में नहीं आ रहा कि बाकी दूसरी डेमोक्रेसीज की तरह लेबनान क्यों नहीं हो सकता। जस्ट होल्ड एन इलेक्शन, कि एक इलेक्शन कराओ, अलाउ एवरीवन टू कंटेस्ट, सभी को बोलो कि चुनाव में खड़े हो जाएं, whoever wins maximum vote becomes the president, जिसको सबसे ज्यादा वोट मिले वो प्रेसिडेंट बन जाए, no matter which community community is come from. इससे फर्क नहीं पड़ता कि किस समुदाय से आ रहा है, तुमने समुदाय के लिए क्यों फिक्स कर दी वो सीट। खलील को ये बात समझ में नहीं आ रही कि प्रेसिडेंट क्रिश्चियन ही क्यों हो, आप वोटिंग कराओ ना, जो जीते उसे बना दो। Why can't we do that like in other democracies of the world? हम ऐसा क्यों नहीं कर सकते जब दूसरे डेमोक्रेसीज में, विश्व में सभी लोकतंत्रों में ऐसा हो रहा है। तो तो खलील की भी चिंता जायज है। ही आस्क, वो पूछता है, his elders who have seen the bloodshed of civil war, लेकिन जो उसके बड़े होते हैं जिन्होंने गृह युद्ध का खून खराबा देखा है, टेल्स हिम, वो उसे बताते हैं that present system is the best guarantee for peace, कि अभी जो हमारी व्यवस्था है शांति के लिए सबसे अच्छी गारंटी है, शांति यहां पर हो सकती है। इस व्यवस्था को बदलने की कोशिश मत करो क्योंकि हमने खून खराबा देखा है, बड़ा बुरा हाल होता है।
समझे? अब the story was not finished, story खत्म नहीं हुई थी, but they have reached the TV tower where they stopped every day. वो इस टीवी टावर के पास पहुंच गए थे। ये विक्रम है, इसके पीछे बेताल भूत है ना, जो इसके पीछे बैठा हुआ। ये यहां पहुंच गए थे टीवी टावर के पास, जहां पर वो हमेशा रुकते थे। वेताल रैप्ड अप क्विकली, बेताल ने अपनी कहानी जल्दी से खत्म की and posed his customary question to Vikram. और जो हमेशा वो अपना एक सवाल एक विक्रम से पूछता है, उसको बोला। क्या पूछा उससे? If you had to, you had the power to rewrite the rules in Lebanon, अगर तुम्हें ये शक्ति दे दी जाए कि लेबनान में नियम तुम बनाओगे, क्या बनाना है, what would you do, तो आप क्या बनाओगे, क्या करोगे, लेबनान में कैसे नियम लागू करोगे? अगर ये सवाल आपसे पूछा जाए, आप क्या चाहते हो लेबनान में क्या होना चाहिए? Would you adopt the regular rules followed everywhere as Khalil suggest? कि जैसा खलील ने बताया कि जैसा अलग अलग लोकतंत्रों में होता है, क्या वो अडॉप्ट कर लेना चाहिए वहां पर, या और stick to the old rules, जो यहाँ वहां पुराने नियम जो चले आ रहे हैं उन्हीं पे बने रहो। क्या करें, जैसी वहां व्यवस्था उसी पे रहने दें या जैसे बाकी डेमोक्रेसीज में होता है उसके हिसाब से चेंज कर देना चाहिए? आपके हिसाब से क्या होना चाहिए? और do something else, या कुछ और आपके दिमाग में आ रहा हो तो बताओ कोई अच्छा इलाज। Vetal did not forget to remind Vikram of their basic pact. और वेताल यहां पर विक्रम को फिर से याद दिलाता है अपने उस समझौते की, क्या? If you have an answer in mind, अगर तुम्हारे दिमाग में कोई जवाब है, and you do not speak up, और तुम उसका जवाब नहीं देते हो, your mobile will freeze and so will you, तुम्हारी बाइक यहीं जाम हो जाएगी और तुम भी यहीं जाम हो जाओगे, फिर यहीं खड़े रहोगे। तो इसीलिए जो भी मन में है जवाब दो। Can you help poor Vikram in answering Vetal? क्या आप इस विक्रम की मदद कर सकते हो, बेचारे विक्रम की, वेताल के जवाब देने में कर सकते हो? करो कोशिश। समझ में आई कहानी? लेबनान में क्या चला? वहां पे खलील चाहता है डेमोक्रेसी आए, लेकिन लेबनान में शांति पावर शेयरिंग की वजह से। पावर शेयरिंग सिर्फ डेमोक्रेसी में नहीं, कहीं भी हो सकती है, जैसा लेबनान में देखा। President Catholic Christian, prime minister Sunni Muslim, है ना, हमने देखे कैसे किया उन्होंने। डिप्टी प्राइम मिनिस्टर देखा किसको बनाया है, फिर हमने उसको भी देखा, स्पीकर की पोस्ट हमने देखी। समझ में आया? तो इस तरीके से भी हो सकता है। तो क्या वो सही था या गलत था? गृह युद्ध को छोड़ने के लिए पावर शेयरिंग कितनी जरूरी थी, ये चीज हमने समझी। ठीक है, इस पावर शेयरिंग के क्या-क्या रूप हो सकते हैं? Forms of power sharing, power sharing के कौन-कौन से रूप हो सकते हैं, ये हमें समझना। The idea of power sharing has emerged in opposition to the notion of undivided political power.
ये जो आइडिया है ना पावर शेयरिंग का, कि सत्ता जो है बटी हुई होनी चाहिए, अलग अलग लोगों के पास होनी चाहिए, ये आइडिया, ये इस अवधारणा, कौन सी अवधारणा कि जो पॉलिटिकल पावर है, राजनीतिक सत्ता है, वो अनडिवाइडेड होनी चाहिए, बिना बटी हुई होनी चाहिए। राजनीतिक सत्ता बिना बटी हुई होनी चाहिए, इस अवधारणा के विरोध में, के अपोजिशन में ये पावर शेयरिंग का आइडिया उभर के आया, क्योंकि ये तो उसी का विरोध करता है ना। अनडिवाइडेड पॉलिटिकल पावर क्या बोल रहा है कि पावर जो है बटी हुई नहीं होनी चाहिए, लेकिन पावर शेयरिंग इसके विरोध में एक नया आइडिया उभर के आया। फॉर ए लॉन्ग टाइम, बहुत लंबे समय तक इट वाज बिलीव्ड, ये सोचा जाता था, ये माना जाता था that all power of government must reside in one person. बहुत लंबे समय तक ये माना जाता था कि जितनी भी पावर है एक सरकार की, जितनी भी शक्तियां हैं, वो सब एक व्यक्ति में होनी चाहिए या फिर ग्रुप ऑफ पर्सन्स में, या कुछ लोगों में होनी चाहिए, ग्रुप ऑफ पर्सन्स में होनी चाहिए, लोकेटेड एट वन प्लेस, जो एक जगह हो। जैसे पुराने टाइम पे होता था राजा महाराजा, उस टाइम पे सारी पावर राजा के पास होती थी। तो बहुत लंबे टाइम से यही तो चलता आ रहा है कि सारी पावर राजा के पास है या फिर राजा के मंत्रियां मंत्रियों के पास है, बस उन कुछ लोगों के पास, और किसी के पास पावर ही नहीं होती थी, वो शेयर ही नहीं करते थे। तो कई सालों से माना जाता रहा था कि सारी पावर एक आदमी या फिर कुछ लोगों के पास ही होनी चाहिए। इट वाज फेल्ट, ये माना जाता था, if power to decide is dispersed, अगर निर्णय लेने की ये जो पावर है ये अगर बिखर जाए, अलग अलग लोगों पे पहुंच जाए, it would not possible to, it will not be possible to take quick decisions and to enforce them. अगर ये पावर, डिसीजन लेने की पावर अगर अलग अलग लोगों में बट जाए, बिखर जाए, तो जल्दी से डिसीजन लेना संभव नहीं हो पाएगा, उनको लागू करना संभव नहीं हो पाएगा, उसमें बहुत टाइम लगेगा, यानी देरी शुरू हो जाएगी। But these notions have changed with the emergence of democracy. लेकिन ये जो अवधारणाएं हैं कि ये नुकसान होगा पावर के बढ़ने से, ये नुकसान होगा, वो नुकसान होगा, ये जितने भी नोशंस हैं, ये जितनी भी अवधारणाएं हैं, ये सब धीरे धीरे बदल गई डेमोक्रेसी के आने से, लोकतंत्र के आने से। लोकतंत्र के आने से पावर शेयरिंग को बढ़ावा मिला। समझ गए? One basic principle of democracy, democracy का एक जो बुनियादी सिद्धांत है, डेमोक्रेसी का बुनियादी सिद्धांत क्या कहता है? People are the source of all political power. जितनी भी राजनीतिक सत्ता है, जितनी भी पावर है, पॉलिटिकल पावर है, इसका सोर्स यहां के लोग ही तो हैं। ये हमें पावर कहां से मिल रही है? पावर लोगों से मिलती है। तो सोर्स पावर, पावर किसके पास है?
यहां के लोगों के पास। डेमोक्रेसी में सोर्स ऑफ पावर लोग होते हैं, लोगों से मिलकर डेमोक्रेसी बनती है। इन ए डेमोक्रेसी और एक लोकतंत्र में पीपल रूल देमसेल्व्स, और डेमोक्रेसी में लोग खुद पे ही शासन करते हैं through institution of self government, स्वशासन के संस्थाओं के द्वारा। क्योंकि जितनी संस्थाएं हैं वो हम क्या कर रहे हैं, हम खुद पे ही तो शासन कर रहे हैं। कैसे? हमें ये पसंद है, हमारे ऊपर ये शासन करना चाहिए, तो हम उसको वोट दे देते हैं, तो वो हमारे द्वारा हमारे ऊपर ही शासन होता है। तो एक डेमोक्रेसी में हम खुद पे ही स्वशासन की संस्थाओं के द्वारा शासन करते हैं। In a good democratic government, और एक अच्छी लोकतांत्रिक सरकार में due respect is given to diverse groups. अगर हम किसी को अच्छी लोकतांत्रिक सरकार कहना चाहते हैं तो उसमें अलग अलग समूहों को, विभिन्न ग्रुप्स को, विभिन्न समूहों को एक उनकी जो सम्मान जो बनता है वो देना चाहिए। And views that exist in a society, और उन विचारों को जो सोसाइटी में मौजूद हैं उन्हें भी वो सम्मान मिलना चाहिए। एक अच्छी डेमोक्रेटिक सोसाइटी किसे कहेंगी? जब लोगों के विचारों को, अलग अलग विविध लोगों को उनको जो सम्मान मिलना चाहिए वो दिया जाए, यानी कि जो वो कहना चाहते हैं उनकी आवाज सुनी जाए, वही तो डेमोक्रेसी है। वो वो खुद पे शासन कैसे कर पाएंगे? जब वो अपनी बात कह पाए और उनकी बात सुनी जाए और उनके हिसाब से काम हो जाए। तो उनकी बातों का सम्मान हो, उनके विचारों का सम्मान हो, अलग अलग समूहों का सम्मान हो, यही एक ट्रू डेमोक्रेसी या फिर अच्छी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट का काम है। Everyone has a voice in the shaping of public policies. एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में, अच्छी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में सभी लोगों का हाथ होता है पब्लिक पॉलिसीज, पब्लिक पॉलिसीज यानी कि जनता के लिए जो नीतियां बनती हैं उनको बनाने में सभी की आवाज उसमें शामिल होती है। सभी की आवाज उसमें शामिल होती है कि पब्लिक पॉलिसीज कैसी बने, उसमें सबका सबका साथ होता है। मतलब ऐसा नहीं है कि किसी समुदाय को छोड़ दो उसकी ना सुनी जाए, उनका भी कुछ ना कुछ उसमें श्रेय होता है, उनकी भी आवाज उसमें शामिल होती है। जब भी एक अच्छी डेमोक्रेटिक, एक अच्छी डेमोक्रेटिक सरकार में जब नीतियां बनती है ना, तो सभी की बातों को उसमें श्रेय दिया जाता है। समझ गए? Therefore it follows that in a democracy political power should be distributed among as many citizen as possible. तो इसीलिए इसका मतलब निकलता है कि डेमोक्रेसी में, एक लोकतंत्र में जो पॉलिटिकल पावर है, जो राजनीतिक सत्ता है वो बांटी जानी चाहिए, बटी हुई होनी चाहिए जितने ज्यादा सिटीजन्स हो सकता है उनमें, यानी ज्यादा से ज्यादा लोगों की सुनी जानी चाहिए और ये पावर ज्यादा से ज्यादा डिस्ट्रीब्यूटेड होनी चाहिए, बटी हुई होनी चाहिए, शेयर्ड होनी चाहिए। एक डेमोक्रेसी का अच्छा वही उदाहरण हो सकता है। समझ में आ गया? तो ये तो हमने पढ़ा। अब आज के टाइम पे अगर हम देखें इन मॉडर्न डेमोक्रेसीज, आज की आधुनिक लोकतंत्र में power sharing arrangements can take many forms. ये पावर शेयरिंग के जो व्यवस्था है, पावर शेयरिंग की जो व्यवस्था है, ये अलग-अलग रूप ले सकती है, अलग-अलग तरह की पावर शेयरिंग हो सकती है। Let us look at some of the most common arrangements, कि चलो देखते हैं कुछ जो सबसे कॉमन व्यवस्थाएं हमारे आसपास हैं, that we will we, we have और वी विल कम अक्रॉस, जो हमारे आसपास हैं या फिर जिनको हम देखेंगे। तो कुछ कॉमन रूप पावर शेयरिंग के हमें देखने हैं, ये आप एक बार पढ़ना, ठीक है। वो कौन-कौन से रूप हैं पावर शेयरिंग के जो हमें पता होने चाहिए, ठीक है, वो हम पढ़ेंगे, लेकिन आज नहीं, नेक्स्ट वीडियो में आप उसे पढ़ के आएंगे, हम नेक्स्ट वीडियो में उसे करेंगे। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, take care, bye.